Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ भंडारे वाली हलवाई स्टाइल पूरी सब्ज़ी की रेसिपी। आप इसे घर पर बहुत आसानी से बना सकते हैं। आपके किचन के जो रेगुलर मसाले हैं वही आपको यूज़ करने हैं, कुछ एक्स्ट्रा मसाले की ज़रूरत नहीं है। हलवाई जैसी सब्ज़ी का टेक्सचर, टेस्ट, कलर लाने में, और इसका टेस्ट आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट हलवाई वाला आएगा, जैसा कि भंडारे में सब्ज़ी होती है। तो भंडारे में दो तरह की सब्ज़ी बनती है, एक होती है आलू वाली, एक होती है मिक्स सब्ज़ी। तो हमने आज मिक्स सब्ज़ी बनाई है। आप इस सब्ज़ी का टेक्सचर देख सकते हैं, कलर देख सकते हैं और टेस्ट बहुत अच्छा आता है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब भंडारे वाली पूरी सब्ज़ी खाने का मन हो तो इसे घर पर बनाइएगा, आपको ये बहुत पसंद आएगी, सभी को ये बहुत पसंद आएगी। हमने इसे सर्व भी वैसे ही किया है जैसे दोने में देते हैं ना भंडारे में, उसी तरीके से। आप इस सब्ज़ी को अपने घर पर एज ए ब्रेकफास्ट बना सकते हैं, या फिर कभी आप पूरी सब्ज़ी बनाते हैं तो आप ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा। इस सब्ज़ी में हमने जो मसाले यूज़ किए हैं, देखिए मसाले आपके किचन के रेगुलर मसाले होते हैं, लेकिन आप उसे किस तरीके से यूज़ करते हैं कि इससे इस तरह की सब्ज़ी बनकर तैयार होती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं हमारी हलवाई स्पेशल भंडारे वाली पूरी सब्ज़ी की रेसिपी। पसंद आए तो इसे लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और कमेंट करके बताएं। तो यहाँ जो हमने सब्जियाँ ली हैं, ये हमने लिया है काशी फल, जिसे हमने सही से काट लिया है, छिलका हमने इसका नहीं हटाया है। और इसके साथ हमने ली है एक शिमला मिर्च, एक हमने ली है गाजर, थोड़ी सी ली है हमने घिया या लौकी, थोड़ी सी अरवी ली है और ये हमने मटर ली है, यहाँ थोड़ी सी पत्ता गोभी ली है और ये पालक लिया है। यहाँ टमाटर हमें बाद में चाहिए होंगे। यहाँ हमने बैगन और आलू को काट के रखा है। आलू का छिलका हमने नहीं हटाया है, बैगन का भी नहीं हटाया है और इसको हमने पानी में भिगो के रखा है ताकि ये काले और कड़वे ना हों। इस सब्ज़ी में पालक आपको थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट में लेना है। देखिए आप चाहें तो इसमें से शिमला मिर्च, गाजर और पत्ता गोभी को भी स्किप कर सकते हैं, लौकी को भी कर सकते हैं, अरबी को भी कर सकते हैं। सिर्फ बैगन, आलू और शिमला मिर्च, मटर से आप ये सब्ज़ी बना सकते हैं। पालक नहीं होगा तो भी कोई बात नहीं। सबसे पहले हम सब्ज़ी को बॉईल करेंगे। तो यहाँ हम कुकर में सभी सब्ज़ी डाल देते हैं। आप चाहें तो इस सब्ज़ी में फूल गोभी भी ऐड कर सकते हैं, ये आपकी चॉइस है। वरना जो सब्जियां मैंने ली हैं, यदि आपके पास वो सभी हो तो बेटर है, नहीं तो जो मैंने आपको बताया था बैगन, आलू, टमाटर, शिमला मिर्च, मटर, इससे भी आप ये सब्ज़ी बना सकते हैं। प्रोसेस सेम रहेगा, मसाले भी वही रहेंगे, अमाउंट कम ज़्यादा हो सकता है मसालों का, वो आप अपने हिसाब से देखना आप कितनी सब्ज़ी बना रहे हैं। तो ये सभी हम इसमें डाल देंगे। अभी आपको लग रहा होगा ये कितनी सब्ज़ी है, लेकिन जब आप इसमें सीटी लगा देंगे कुकर में तो उसके बाद देखेंगे बिल्कुल आधी हो जाएगी। यहाँ हमने एक कटोरी में पानी लिया है, ये आधा चम्मच से थोड़ा सा कम है हल्दी पाउडर, नमक लेंगे सफ़ेद वाला सब्ज़ी के हिसाब से, थोड़ा सा कम लेना क्योंकि बाद में हमें इसमें काला नमक भी डालना होता है सब्ज़ी में। तो इसे मिला लेंगे। अब इसे इसमें डाल देंगे ऊपर से। इससे क्या होगा, हल्दी नमक अच्छे से अपने आप इसमें मिल जाएगा, आपको ये चलाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अब हम मीडियम फ्लेम पर इसमें दो सीटी लगाएंगे। अब जो आपको पहले से तैयार करना है वो मैं आपको बता देती हूँ। ये टमाटर जिसे हमने रफली काट लिया है और यहाँ ये हमने ली है हरी मिर्च और ये अदरक। हरी मिर्च को भी हमने थोड़ा सा मोटा काटा है, अदरक को भी हमने सिर्फ चॉप किया है। यहाँ ये जिसमें आप अदरक वगैरह भी कूटते हो वो ले लेना। उसमें मैंने लिया है एक चम्मच लौंग, तो यहाँ जाएगी दो चम्मच काली मिर्च। जितना आप लौंग लेंगे उसका डबल आपको काली मिर्च लेनी है। अब आपको इसे दरदरा कूट कर तैयार करना है, बिल्कुल पाउडर नहीं करना है, दाने दिखने चाहिए इस तरीके से। तो यहाँ ये भी बहुत ज़रूरी है, इससे सब्ज़ी में बहुत अच्छी खुशबू आती है और टेस्ट भी आता है। तो ये पहले से हमने करके रख लिया है। अब यहाँ हम तड़का तैयार करेंगे। तो ये हमने कढ़ाई ली है, कढ़ाई में हम लेंगे चार से पाँच बड़े चम्मच ऑयल। देखिए हलवाई स्टाइल बनाना है ना, तो चीज़ें थोड़ा सा ज़्यादा अमाउंट में जाती हैं रेगुलर से। एक चम्मच जीरा, जीरा जब हल्का सा चटकने लगेगा तभी हम इसमें डाल देंगे एक चौथाई चम्मच हींग। हींग थोड़ी सी ज़्यादा डलती है। इसी के साथ में इसमें हम डालेंगे ये तेज़पत्ता, हरी मिर्च और अदरक, और इसको हम लो फ्लेम पर हल्का सा भून लेंगे। देखिए यदि आपको अदरक पसंद नहीं है तो आप स्किप कर सकते हैं, नहीं तो आप उसे कद्दूकस करके भी यूज़ कर सकते हैं। तो वो अच्छे से सिक जाता है तो उसका टेस्ट ऐसे नहीं आता है। तो तो ये चीज़ें हमारी भुनकर तैयार हो गई हैं। यहाँ हम डालेंगे बहुत थोड़ी सी हल्दी। हल्दी ज़्यादा नहीं डलेगी सब्ज़ी में। इसे भी हल्का सा मिला लेंगे। अब जो हमने टमाटर काट के रखे हैं वो हम इसमें डाल देंगे। अब यहाँ आपको क्या करना है, देखिए टमाटर को आपको पकाना है तो इसमें पहले हम नमक डाल देंगे टमाटर के हिसाब से। अब इसको हम मिला लेंगे। आपको टमाटर को यहाँ इतना नहीं पकाना है कि ऑयल अलग हो जाना चाहिए, अच्छे से टमाटर मैश हो जाना चाहिए, ऐसा नहीं। टमाटर सॉफ्ट हो जाने चाहिए, पक जाने चाहिए अच्छे तरीके से, पर उसको मैश बिल्कुल भी नहीं करना है। टमाटर दिखना चाहिए। सब्ज़ी हम चेक कर लेते हैं। तो यहाँ ये सब्ज़ी हमारी अच्छे से हो गई है। तो जितना हमने कुकर को भर दिया था सब्ज़ी उसकी आधी हो गई है। यदि आपको लगता है इस टाइम पर कि सब्ज़ी थोड़ी सी थिक है, पानी इसमें थोड़ा कम है, तो पानी को आप गर्म करके थोड़ा सा ऐड कर सकते हो, यदि आपको ज़्यादा थिक कंसिस्टेंसी की सब्ज़ी नहीं चाहिए तो।
तो यहाँ ये हमारे टमाटर हो गए हैं, मैश नहीं किए हैं, ये खुद ही इतना पक चुके हैं। और जो हमने लौंग और काली मिर्च को इस तरीके से दरदरा करके रखा था वो हम इसमें डाल देंगे और एक मिनट तक उसको हम भून लेंगे ताकि उसका जो फ्लेवर है वो इसमें अच्छे से आ जाएगा। देखिए, आप कितनी भी अमाउंट में सब्ज़ी बनाएं, मसाले आप अपने हिसाब से देखना, कम या ज़्यादा। मैं आपको मसाले बता रही हूँ कि आपको मसाले यही यूज़ करने हैं और इसी प्रोसेस से यूज़ करने हैं, तभी वो टेस्ट आएगा, टेक्सचर आएगा और फ्लेवर आएगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं ऑयल सरफेस पर आ गया है, यानी कि भुनकर तैयार हो गया है। हम इसमें सब्ज़ी डाल देंगे जो हमने बॉईल करके रखी है। हलवाई जब इस तरीके से मिक्स सब्ज़ी बनाते हैं तो वो सीधे कढ़ाई में पहले सब्ज़ी को बॉईल करते हैं। देखिए, हमारे पास सब्ज़ी का अमाउंट कम है और उसमें समय भी ज़्यादा लगता है, तो इसीलिए हमने सब्ज़ी को कुकर में पहले बॉईल कर लिया है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है इस सब्ज़ी के टेस्ट में कि आपने इसे कढ़ाई में उबाला है या फिर कुकर में किया है, टेस्ट वही रहेगा। अच्छे से मिलाने के बाद में आपको फ्लेम को कर देना है मीडियम टू हाई और इसे चार से पाँच मिनट तक होने देना, ताकि इसका ये जो पानी है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। और फिर हम इसमें सूखे मसाले मिलाएंगे। जब आप इसमें सूखे मसाले मिलाएंगे तब फ्लेम को आप बिल्कुल लो कर देना। उसके बाद में हम इसमें डालेंगे सबसे पहले एक चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इससे कलर अच्छा आता है, तीखापन इतना नहीं होता है। और दो चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर और दो चम्मच हम इसमें डालेंगे आमचूर पाउडर और एक चम्मच भर के हम इसमें डालेंगे गरम मसाला और आधा चम्मच से थोड़ा सा ज़्यादा है काला नमक। इसी के साथ में दो चम्मच कसूरी मेथी, उसे हम हाथों से इस तरीके से क्रश करके डालेंगे। अब आपको फ्लेम को मीडियम कर देना है और इन सभी मसालों को इस सब्ज़ी में अच्छे से मिलाना है। देखिए, मसाले सूखे हैं, ऐसा नहीं आपने इसको टमाटर के साथ में नहीं भूना है तो इसके कच्चेपन का टेस्ट आएगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। बल्कि इसी से सब्ज़ी की जो मेन खुशबू रहती है और जो टेस्ट होता है वो आता है, कलर भी इसी से आता है। अब सब्ज़ी को आपको आठ से दस मिनट तक भूनना है। जैसे जैसे सब्ज़ी भूनती जाएगी आप देखेंगे इसका कलर भी चेंज होता जाता है और जो मसाले हैं उससे अच्छी खुशबू आने लगती है, जैसा कि हलवाई जब सब्ज़ी बनाते हैं तब आती है। सब्ज़ी भूनकर तैयार हो गई है। ये आपको कैसे पता चलेगा? सरफेस पर ऑयल आ जाएगा तो आपको पता चल जाएगा सब्ज़ी अच्छे से भुन चुकी है। तब आप गैस को बंद कर देना। और सबसे लास्ट में हम इसमें डालेंगे फ्रेश बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
मिला लेंगे इसे अच्छे से। तो यहाँ ही तैयार हो गई है हमारी भंडारे वाली मिक्स सब्ज़ी। अभी ये जो आपको कंसिस्टेंसी दिख रही है सब्ज़ी की, दस मिनट बाद ये और भी ठीक हो जाएगी। तो इसीलिए हमने इसको और ज़्यादा नहीं किया है। मैं आपको दिखाऊंगी दस मिनट बाद ये कैसी हो जाएगी। इसका कलर भी चेंज हो जाएगा थोड़ी देर में रखे हुए ही। तो यहाँ ये सब्ज़ी हमारी तैयार है। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा। आप इसे पूड़ी के साथ में खा सकते हैं, पराठे के साथ में भी खा सकते हैं, रोटी के साथ में भी खा सकते हैं, चावल के साथ में भी खा सकते हैं। आप इसे बनाइएगा, फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि सब्ज़ी आपको कैसी लगी। तो सब्ज़ी तैयार है, तैयार कर लेते हैं हमारी पूड़ियाँ। पूड़ी के लिए मैंने वैसे ही डो लगाया था जैसा कि आप रेगुलर में लगाते हैं। पूड़ी फूली फूली बने उसके लिए आपको उसको अच्छे से नीट करना होता है, तभी पूड़ियाँ फूली फूली बनती हैं। अब भंडारे की जो पूड़ी बनती है वो थोड़ी बड़ी होती है और थोड़ी सी वो थिक होती है, लेकिन मैंने यहाँ थिक पूड़ी नहीं बनाई है, बड़ी ज़रूर बनाई है और हमारी सभी पूड़ियाँ अच्छे से फूल रही हैं। तो लो जी, तैयार है हमारी गर्मा गर्म फूली फूली पूड़ी, साथ में तैयार है हमारी bhandare wali sabji. पर्सनली ये मेरी भी बहुत फेवरेट है। आपने देखा थोड़ी देर में ही सब्ज़ी का जो टेक्सचर है वो चेंज हो गया, कलर भी चेंज हो गया। तो यही रहता है जिसे कहते हैं ना एक्चुअल हलवाई स्टाइल, वो टेस्ट आना चाहिए, जो मसालों की जो खुशबू है वो आनी चाहिए, तो सेम आएगा। आप इसे एक बार ट्राई तो कीजिए। तो इस sabji puri को भी हम सर्व ही वैसे ही करेंगे जैसे कि भंडारे में मिलता है। हम इसे दोने में सर्व करेंगे। इसके अलावा आपने अब तक मैंने जितनी भी हलवाई वाली रेसिपी बनाई है आपने उस सबको बहुत पसंद किया है। जैसे बेड़ी है, आलू की खस्ता कचौड़ी है, annakoot की सब्ज़ी है या भंडारे वाली आलू की सब्ज़ी है। मैं उस सबका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी, आप वहाँ से देख सकते हैं। तो लो जी, भंडारे वाली पूरी सब्ज़ी हो गई है तैयार। आप भी इसे बनाइएगा, खाइएगा और फिर कमेंट करके बताना कि रेसिपी आपको कैसी लगी। और यदि आपको मेरी आज की रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइएगा। और इसी तरह की और रेसिपी देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँगी तो उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सकेगा। साथ ही आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप और क्या सीखना चाहते हैं, जो कि हलवाई स्टाइल भी है या फिर जो मार्केट में मिलता है वो घर पर नहीं बन पाता है वैसा, तो आप मुझे कमेंट करके बताइएगा, मैं वो रेसिपी आपके लिए ज़रूर लेकर आऊँगी। Thank you.